ओम जैन्ती मंगलाकाली भत्रकाली कपालनी दुरगाच्छमा शीवाधात्री श्वाशुदा नमस्तुते नमस्कार मैं हूँ जोट्साचार डॉक्टर विंत्रपाथी आप देख रहे हैं भागी गुरु कारक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करेंगे कि पंचांगो की क्या इस्थती है सुर्योदे कब होगा सुर्यास कब होगा चंदरमा किस राशी पर है राहु का अलकाव है दिशासुल कब है कौन सा तिथी है कौन सा यूग है कौन सा करण है कौन सा नचत्र है राहु कालकाब है सुबती थी क्या है सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे बात करेंगे आज के महामंतर की कि आज की महामंतर का जब कैसे करेंगे जब करने साब को क्या लाब होगा और इसके बाद बात करेंगे 12 राशियों की बारे वे कि आज किसका भागोदे होगा, कौन खेल के चित्र में, या सरजित करेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखागा, किसको रियली स्टेट प्रापर्टी चलाप मिलेगा, किसको सरकार में उच्चपत की प्राप्त मिलेगी सौधनी के अबरत्ते उपाय क्या करना है गुरू के नुष्खे भी बताऊंगा आज जिनका जन्मदीन उनके भी बारे में बताऊंगा दर्शकों के प्रश्णों का उत्तर भी दोंगा आप देखते रहे भागी गुरू कारिकरम यह हम बात करते हैं आज के मिनट पर सुर्यास्त होगा साम को 6 बच के 48 मिनट पर करण है बालो करण चंद्रमा रहेगा मीन राश्य में सुब महुर्थ है 12 बच के 4 मिनट से लेकर 12 बच के 54 मिनट तक रहेगा राहुकाल है सुबह 10 बच के 54 मिनट से लेकर 12 बच 29 मिनट तक रहेगा पस्ष्ण दिशा का दिशासूल है आपको आज एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रमाई मीन राशी में तो जो मीन राशी के जाता है कि उनके लिए आज का दिन काफी अच्छा है सरकारी नोकरी उच्पत की प्राप्ति होगी समय आपका काफे अंगोलता लिए समय का सुद्ध प्योग करे दूसरी बात का ध्यान रखना है कि राहुकाल में कोई भी कारे न करें तीसरी बात के ध्यान रखना है कि सुम मोर्थ में क्या के कारे लाप्रत होता है तो सुम मोर्थ में ही किसी ने तरह के कारे करें आपके लिए वहतर होगा यात्रा खास तोर से दिशासुल में यात्रा निशेद है लेकिन अगर लगते हैं आपकी छोटी दूरी के कर सकते हैं तो माता पेता का इचनाण सफर्ष करिए दैही केसर गुड को मिला करके तिलक लगाईए और आप निकलेज यात्रा पापके यात्रा सुबर देए अब आईये बात करते हैं आज के माह मंतर की आज का मह मंतर है ओम हुम कुंद मुनलालाभं दैत्यानाम परमं गुरुम् सर्वसास्तर परवक्तारं भार्वं प्रड़म्याम्ययं हैं यह जो महाyah मंतर है दैत्यगूरू शुक्राचारे का है अगर आप इस मंत्र की जब करते हैं तो निश्चित रूफ से आपका सुक्र ग्रह मुझ्बूत होगा शुक्र ग्रह के ठीक होने साथ के जीवन में एस्षॉरे शुक् सम्रिद्धी होती है और आप जीवन में काफी आगे बढ़ते हैं जीवन आपका शेंधार होता है और आपका उतुरों तर बीकाश सुटारा